हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप लोगों को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? जल्दी से आप लोग बताइए कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई को आप लोग कर रहे होंगे। मैं रितेश आप लोगों का Jharkhand EDUCATION HUB के इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 18 दिसंबर और 18 दिसंबर से झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन्हें आज हम लोग देखने वाले हैं। इस क्लास की बात करेंगे तो ये जो क्लास है ये क्लास डेली सुबह 5 बजे होती है और डेली सुबह 5 बजे इस क्लास में हम लोग झारखंड के इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में देखते हैं। तो इस क्लास को आप लोग रेगुलर जरूर देखें। इस क्लास को अभी आप लोग लास्ट तक देखें। इस क्लास के लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। कौन सा क्वेश्चन पूछा जाता है? तो हम लोग झारखंड के Current Affairs को डेली देखते हैं, उन्हीं Current Affairs में से एक क्वेश्चन इस क्लास के लास्ट में आपसे पूछा जाता है, तो उसका आप लोग कमेंट करके आंसर जरूर दें। साथ ही साथ इस क्लास के लास्ट में हम लोग झारखंड के प्रीवियस डेज के यानी पिछले दिनों के इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन भी करते हैं। रिवीजन क्यों करते हैं? ताकि हम लोग पिछले दिनों में झारखंड के जो भी Current Affairs देखे हैं वो Current Affairs हमें याद रहे। इसीलिए आप लोग क्या करें तो इस क्लास को आप लोग लास्ट तक देखें और लास्ट में झारखंड के प्रीवियस डेज के इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन आप लोग जरूर करें। और जो क्वेश्चन इस क्लास के लास्ट में आपसे पूछा जाता है उसका आप लोग कमेंट करके आंसर जरूर दें। अगर इस क्लास के पीडीएफ की बात करेंगे तो पीडीएफ आपको कहां पे मिलेगा? इस क्लास में हम लोग जो भी चीजें देखेंगे उसका पूरा कंटेंट का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को ना केवल पीडीएफ बल्कि सभी क्लासेस के नोटिफिकेशंस, सभी क्लासेस के डिटेल्स, सभी क्लासेस के अपडेट्स, इनफैक्ट झारखंड के वैकेंसी के डिटेल्स भी आपको टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा। इसलिए आप लोग अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए टेलीग्राम का लिंक जो है वो दिया गया है, उस लिंक के थ्रू जाकर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप टेलीग्राम ऐप पर जाकर Jharkhand EDUCATION HUB ये सर्च करके भी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर पाएंगे। तो आप लोग अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहां पे सभी अपडेट्स और सभी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए हम अपने क्लास को शुरू करते हैं और चलते हम लोग Current Affairs को देखते हैं। Current Affairs की बात करेंगे तो झारखंड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन जो है हाल ही में किया गया है।
झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, पांचवी झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, और इसका जो आयोजन है वो 17 और 18 दिसंबर को किया गया है। 17 दिसंबर से इसकी जो शुरुआत है वो की गई है। किसकी शुरुआत? तो पांचवी अंतर्राष्ट्रीय झारखंड फिल्म फेस्टिवल का आयोजन, यानी इसकी शुरुआत 17 दिसंबर से की गई है। अब इसकी शुरुआत 17 दिसंबर से की गई है तो इसका जो आयोजन है वो कहां पे किया गया है? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में इसका जो आयोजन है वो किया गया है और इसका जो आयोजन है वो 17 और 18 दिसंबर को किया जाएगा। 17 दिसंबर से इसकी शुरुआत की गई है। किसकी? पांचवी झारखंड अंतर्राष्ट्रीय film festival, fifth Jharkhand international film festival. इस फिल्म फेस्टिवल में कुल तिरपन फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा, यानी स्क्रीनिंग की जाएगी। कितने? तो टोटल तिरपन फिल्मों का स्क्रीनिंग जो है इस फिल्म फेस्टिवल में किया जाएगा। तो ये आप फिल्म फेस्टिवल को देख सकते हैं, इसकी शुरुआत की गई है 17 दिसंबर से और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में इसका जो आयोजन है वो किया गया है। 17 और 18 दिसंबर को इसका जो आयोजन है वो किया जाएगा। तो ये तो पहला Current Affairs हमारा हो गया। और क्या देखेंगे तो देखिए फोर्ब्स इंडिया के मैगजीन में झारखंड के एक लेखिका है, उनको क्या किया गया है? शामिल किया गया है। फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन में, सेल्फ मेड वुमेन में झारखंड की लेखिका जसिंता करकेट्टा को शामिल किया गया है, उन्हें इस सूची में शामिल किया गया है। अब जसिंता करकेट्टा की बात करेंगे तो ये आप देख सकते हैं साइड में, ये है जसिंता केरकेट्टा और ये झारखंड के रांची की रहने वाली है और ये पेशे से एक पत्रकार है। क्या है? पत्रकार है। इन्हें फोर्ब्स इंडिया के मैगजीन में, जिसमें सेल्फ मेड वुमेन का जो मैगजीन आता है, इसमें इन्हें शामिल किया गया है। तो इसे आप लोग याद रखिए जसिंता, तो ये झारखंड के रांची के रहने वाली है। आगे देखते हैं और क्या बनेगा। TTA Tamil Nadu throwball championship Tamil Nadu में आयोजित किया गया था। Tamil Nadu throwball championship, Tamil Nadu throwball association के द्वारा इसका जो आयोजन है वो किया गया था। इस प्रतियोगिता में हमारे झारखंड की टीम को, हमारे झारखंड की टीम को सिल्वर मेडल मिला है, यानी रजत पदक प्राप्त हुआ है। तो इसके बारे में भी आज हम लोग जानेंगे। और क्या है?
ये हमारे झारखंड की टीम है जिन्हें सिल्वर मेडल प्राप्त हुआ है, तो इसके बारे में भी आज हम लोग जानेंगे। और क्या देखेंगे कि 4 दिसंबर को इंडियन नेवी डे मनाया गया है, भारतीय नौसेना दिवस जो है 4 दिसंबर को मनाया गया है, तो इसके बारे में भी हम लोग आज जानेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा आज का कि हाल ही में कब से पांचवी झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का शुरुआत जो है वो किया गया है। तो बात करेंगे पांचवी अंतर्राष्ट्रीय झारखंड फिल्म फेस्टिवल की, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया है। इसकी शुरुआत 17 दिसंबर से डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में की गई है। 17 और 18 दिसंबर को इसका जो आयोजन है वो किया जाएगा, यानी ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 17 दिसंबर। 17 दिसंबर से इसकी जो शुरुआत है वो किया गया है। तो आप ये देख सकते हैं हाल ही में 17 दिसंबर से पांचवी झारखंड अंतर्राष्ट्रीय सॉरी अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन जो है किया गया है। इसकी शुरुआत 17 दिसंबर से की गई है और 17 और 18 दिसंबर को इसका जो आयोजन है वो किया जाएगा। इसमें कुल 32 देशों के तिरपन फिल्मों की स्क्रीनिंग यानी तिरपन फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं fifth Jharkhand international film festival कहां पे आयोजन किया गया है, तो श्यामा प्रसाद डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में इसका जो आयोजन है वो किया गया है। तो इसको आप लोग इधर रखे, कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी इससे रिलेटेड घुमा के पूछे तो आप लोगों को आंसर पता होना चाहिए। कहां पे आयोजन किया गया है आंसर पता होना चाहिए, कब किया गया है आंसर पता होना चाहिए, कितने दिनों के लिए, दो दिवसीय, दो दिन के लिए इसका आयोजन किया गया था, कितने दिनों के लिए आंसर पता होना चाहिए, कितने फिल्मों का स्क्रीनिंग किया गया था यानी कितने फिल्मों का प्रदर्शन यहाँ पे किया गया था, तो उसका भी आंसर आप लोगों को पता होना चाहिए। कहने का अर्थ यह है कि क्वेश्चन कैसे भी घुमा के आपसे पूछे उसका आंसर आप लोगों के पास होना चाहिए। ये जो डिटेल आप लोगों को दी गई है इस डिटेल में सभी चीजें दी हुई है। अब क्वेश्चन को किसी भी प्रकार से घुमा दे, किसी भी तरीके से घुमा दे, तो उसका आंसर जो है आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे और वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है या वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन 2022 की सूची में झारखंड के किस जिले की लेखिका को शामिल किया गया है? तो इसके बारे में भी हम लोग देख चुके हैं। झारखंड के रांची जिले की लेखिका है जसिंता करकेट्टा। इन्हें फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन 2022 की सूची में शामिल जो है किया गया है। यानी ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रांची। रांची की ये रहने वाली है जसिंता करकेट्टा। तो हाल ही में फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन 2022 की सूची में झारखंड की लेखिका या फिर झारखंड की कवि हम लोग कहे जसिंता करकेट्टा को शामिल जो है किया गया है। जसिंता करकेट्टा की बात करेंगे, ये जो है रांची की रहने वाली है। आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं, बाकी मैं आपको कहूंगा कि स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप लोगों को ये पूरा कंटेंट हमारे टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। आप लोग अभी लिखने की नहीं, आप लोग अभी समझने पे फोकस कीजिए। अगर आप चीजों को समझ जाएंगे तो आपको लिखने की जरूरत नहीं होगी। बाकी ये जो पूरा कंटेंट है आपको पीडीएफ फॉर्मेट में हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो अभी आप लोग सुनिए और समझने की कोशिश करें। बात करेंगे जसिंता करकेट्टा की, तो ये झारखंड के रांची जिले की रहने वाली है और ये पेशे से एक लेखिका है, पेशे से एक कवि है और इन्हें फोर्ब्स इंडिया के मैगजीन में, कौन सी मैगजीन में, तो फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन की मैगजीन में शामिल जो है किया गया है। जसिंता करकेट्टा की बात करेंगे, ये आप देख सकते हैं, मैं हट जाता हूं, आप लोग देख ले। ये है झारखंड की पत्रकार जसिंता करकेट्टा और इन्हें ही शामिल जो है फोर्ब्स इंडिया के मैगजीन में फोर्ब्स के द्वारा किया गया है। फोर्ब्स क्या है, तो ये एक मैगजीन कंपनी है, ये इंटरनेशनल लेवल पर मैगजीन बनाती है और अलग-अलग चीजों के ऊपर अपनी मैगजीन लाती है। सेल्फ मेड वुमेन 2022 के लिए इन्होंने अपना मैगजीन लॉन्च किया है, जिसमें झारखंड की लेखिका या फिर झारखंड की पत्रकार भी कहें, ये पेशे से पत्रकार भी है, पेशे से कवि भी है, पेशे से लेखिका भी है, तो इन्हें जो है शामिल, शामिल किया गया है। इनका नाम क्या है, जसिंता करकेट्टा, और ये रहने वाली कहाँ की है, तो ये रहने वाली है रांची की। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कब से Tata steel Jharkhand literary meet का आयोजन जो है वो किया गया है? तो बात करेंगे Tata steel Jharkhand literary meet की, इसका जो आयोजन वो 10 दिसंबर को किया गया था। कब किया गया था? तो 10 दिसंबर को इसका जो आयोजन है वो किया गया था, Tata steel Jharkhand literary meet की। आइए इसके बारे में समझते हैं। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 10 दिसंबर। तो 10 और 11 दिसंबर को Tata steel Jharkhand literary meet का आयोजन जो है वो किया गया था। और इसका जो आयोजन है वो कहां पे किया गया था? इसका जो आयोजन है वो रांची में किया गया था। कहां पे? रांची में किया गया था। 10 और 11 दिसंबर को इसका जो आयोजन है वो किया गया था। किसके द्वारा? टाटा के द्वारा इसका जो आयोजन है वो किया गया था। तो बाकी आप ये डिटेल देख सकते हैं कहां पे इसका आयोजन किया गया था, तो रांची में इसका जो आयोजन है वो किया गया था। ठीक है, चलिए पेन को चेंज कर लेता हूं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तमिलनाडु में आयोजित प्रथम नेशनल पारा थ्रो बॉल प्रतियोगिता में झारखंड की टीम ने कौन सा पदक जो है प्राप्त किया है? तो इसके बारे में भी हम लोग अभी देखें कि national para throw ball championship में, थ्रो बॉल प्रतियोगिता में झारखंड की टीम ने सिल्वर मेडल प्राप्त किया है। ऑप्शन बी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सिल्वर मेडल। झारखंड की टीम ने सिल्वर मेडल यानी रजत पदक प्राप्त किया है और तमिलनाडु में इसका जो आयोजन है वो किया गया था। तो तमिलनाडु में आयोजित प्रथम नेशनल थ्रो बॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें हमारे झारखंड की टीम ने सिल्वर मेडल प्राप्त किया है। और आप ये जो फोटो देख रहे हैं ये हमारे झारखंड की टीम है जिन्होंने सिल्वर मेडल रजत पदक जो है प्राप्त किया है। तो इसे आप लोग जरूर याद रखें, तमिलनाडु थ्रोबॉल एसोसिएशन के द्वारा इसका जो आयोजन है वो किया गया था, तो इसे आप लोग याद रखें। अगला Current Affairs है हमारा, अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में कब भारतीय नौसेना दिवस यानी इंडियन नेवी डे मनाया गया है? तो इसके बारे में भी हम लोग देखें। इंडियन नेवी डे प्रतिवर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है। इस साल भी इंडियन नेवी डे की बात करेंगे, भारतीय नौसेना दिवस की बात करेंगे तो 4 दिसंबर को मनाया गया है, यानी ऑप्शन बी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 4 दिसंबर। 4 दिसंबर को इंडियन नेवी डे भारतीय नौसेना दिवस जो है मनाया गया है। तो इसे आप लोग याद रखिए, 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया है, तो इसे आप लोग जरूर याद रखें। तो ये कुछ झारखंड के इंपॉर्टेंट Current Affairs थे। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ये पिछले वीडियो में आपसे पूछा गया था। क्या क्वेश्चन पूछा गया था? देश के प्रदूषित राज्यों में झारखंड को कितनवा स्थान दिया गया है? तो देश के सबसे प्रदूषित राज्यों में हमारे झारखंड को 8वां स्थान दिया गया है। कितनवा? तो 8वां स्थान जो है वो दिया गया है। ये क्वेश्चन प्रीवियस क्लास में आपसे पूछा गया था, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, 8वां स्थान जो है हमारे झारखंड को प्रदूषित राज्यों की श्रेणी में दिया गया है। अब देखिए आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में किनके द्वारा कहनी रे मोर बहनी, ये एक पुस्तक है, इसका लोकार्पण किया गया है। तो कहनी रे मोर बहनी इस पुस्तक का लोकार्पण किनके द्वारा किया गया है? ये आज के लिए आपका क्वेश्चन है, आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से देख ले। ये आज के लिए आपका क्वेश्चन है और इसका जो भी सही आंसर होगा आप लोग कमेंट करके लिखे कि इसका सही आंसर क्या होगा, किसके द्वारा इस पुस्तक का लोकार्पण जो है किया गया है, कब किया गया है, कहां पे किया गया है, इस पुस्तक के लेखक कौन है। तो डिटेल में आप लोग आंसर दे। देखिए जितनी डिटेल में मैं आपको बताता हूं आप लोग ट्राई करें उतनी डिटेल में आंसर देने का। इससे क्या फायदा होगा? इससे फायदा ये होगा कि अगर आप चीजों को लिख देते हैं तो वो चीजें आपको याद हो जाती है। जब आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा तुरंत। इसीलिए आप लोग चीजों को लिखने की कोशिश करें। चलिए हम लोग झारखंड के प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन करते हैं। हम लोग इस क्लास के लास्ट में झारखंड के प्रीवियस डेज यानी पिछले दिनों के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। तो चलिए Current Affairs का रिवीजन हम लोग करते हैं। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि झारखंड में झारखंड के कितने पर्यटन स्थल का चयन जो है इको रिट्रीट फेस्टिवल के लिए किया गया है। तो झारखंड के पांच पर्यटन स्थलों का चयन इको रिट्रीट फेस्टिवल के लिए किया गया है। ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा पांच। और क्या है, तो ये सभी आप देख सकते हैं, ये जो पर्यटन स्थल है पतरातू, पतरातू वैली, नेतरहाट के पहाड़, Chandil dam, Dalma wildlife sanctuary और मैक्लुस्कीगंज, ये जो है झारखंड के पांच क्या है, झारखंड के पांच पर्यटन स्थल है जिनका चयन किया गया है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं पतरातू की वैली है, दालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ठीक है, तो ये सभी डैम है, पतरातू की valley, Dalma wildlife sanctuary. ये आप नेतरहाट का पहाड़ देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत होता है नेतरहाट का पहाड़। अगर आप लोगों को मौका मिले कभी जाने का तो आप लोग नेतरहाट जाके घूम के आए। नेतरहाट को झारखंड की रानी कहते हैं, झारखंड की रानी, क्वीन ऑफ झारखंड, छोटा नागपुर की रानी या फिर झारखंड की मलिका कहा जाता है। तो ऐसे ही किसी को थोड़ी कहा जाएगा, कुछ तो बात होगी उसमें। ठीक है, अगला देखते हैं। हाल ही में झारखंड के किस जिले में राज्य स्तरीय स्पोर्ट्स एथलेटिक्स का आयोजन किया गया था? तो इसका जो आयोजन है वो धनबाद जिले में किया गया था। इसके बारे में भी आप लोग याद रखें। बाकी आप ये डिटेल देख सकते हैं, टोटल 150 खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में भाग लिए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य के किस जिले के सुजीत मुंडा का चयन इंडियन ब्लाइंड क्रिकेट टीम में किया गया है? तो झारखंड के रांची जिले के रहने वाले हैं सुजीत मुंडा और इनका चयन अभी इंडियन ब्लाइंड क्रिकेट टीम में किया गया है। ये देख नहीं सकते हैं, सुजीत मुंडा की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये देख नहीं सकते हैं। ये झारखंड के रांची के रहने वाले हैं और इनका चयन अभी किसमें किया गया है? तो इंडियन ब्लाइंड क्रिकेट टीम में किया गया है। सुजीत मुंडा की बात करेंगे तो आप ये देख पा रहे हैं, ये जो तस्वीर है उन्हीं की है, सुजीत मुंडा की। ये देख नहीं सकते हैं और इनका चयन भारतीय टीम में किया गया है। तो इन्हें आप लोग याद रखें, ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये झारखंड के रांची जिले के रहने वाले हैं।
हाल ही में किस राज्य में आयोजित होने वाले इकतीसवें नेशनल वुशु चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए झारखंड की टीम जो है गई है? तो जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया था इकतीसवां नेशनल वुशु चैंपियनशिप। इसमें भाग लेने के लिए हमारे झारखंड की टीम, झारखंड की वुशु टीम जम्मू कश्मीर गई थी। ठीक है, तो इसे आप लोग याद रखें। बाकी आप जो है डिटेल यहाँ पे सभी देख सकते हैं। डिटेल में हम लोग नहीं देख रहे हैं क्योंकि इसके बारे में हम लोग पहले ही देख चुके हैं। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी हम लोग इन सभी करंट अफेयर का रिवीजन कर रहे हैं ताकि हमें ये याद रहे। बाकी इनके बारे में हम लोग पहले ही देख चुके हैं प्रीवियस क्लासेस में। तमिलनाडु या जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो ये देख सकते हैं जम्मू कश्मीर पहले ये पूरा था, अभी ये दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है और ये एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। हाल ही में कब एकता दिवस मनाया गया है? तो एकता दिवस की बात करेंगे, इकतीस अक्टूबर को एकता दिवस जो है मनाया जाता है। इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती मनाई जाती है। किनकी? तो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती इकतीस अक्टूबर को मनाई जाती है और इनके जयंती पर ही प्रतिवर्ष एकता दिवस जो है मनाया जाता है। तो एकता दिवस की बात करेंगे या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती की बात करेंगे, ये इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इसे आप लोग जरूर याद रखें। बाकी आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं, यहाँ पे सभी डिटेल जो है दी हुई है। इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस। तो चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.